अस्सलाम good morning everyone, welcome to my channel the pure love stories. तो कैसे हैं आप सब? होप आप सभी अच्छे होंगे। मैं भी ठीक हूँ अभी तक, आगे का रब मंजूर। तो बिना वक्त ज़ाया किए शुरू करते हैं कहानी Anth Se Hi Aarambh Hai पार्ट थ्री। प्रीवियस पार्ट जैसे कि मैं बोलती नहीं, सीधा स्टोरी से शुरू करते हैं। जो साक्षी और सनी है ये लोग पहुँचते हैं पुलिस स्टेशन। जैसे पुलिस स्टेशन पहुँचते हैं, साक्षी जैसे एंटर करेगी तो एकदम से सनी बोलता है कि आ दी, दी, वो मैं बोल रहा था कि आ, आप रुको ना, मैं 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 पहले जाके देख के आता हूँ। तो साक्षी उसे घूर के देखता है और बोलती कि क्यों? तभी जो सनी है वो एकदम से बोलता है कि वो क्या है ना, मैंने तो किसी को इन्फॉर्म नहीं किया कि आप आने वाली हो, तो पता नहीं अंदर का माहौल कैसा हो। तभी साक्षी घूरते हुए उसको देखते हैं और बोलती कि हाँ, क्योंकि मैंने तुम्हें मना किया था किसी को इन्फॉर्म ना करने के लिए, और ये जो तुम बोल रहे हो ना माहौल अंदर का कैसा होंगे, तो तुम भी चलो चुपचाप। तो वो एकदम से एंटर करती है और सनी जो है वो मनी मन बोलती कि लग गए लंका, पता नहीं माहौल कैसा होंगे। और और एक तो ना ये डीआईजी की भांजी है, वो मतलब वाट पे वाट लग जानी है अब तो। ये बोल के ये दोनों ही अंदर एंटर करते हैं। जैसे एंटर करती है तो साक्षी जो है एक बार अंदर बड़ी गौर से देखती है अपनी नज़रों को इधर उधर घुमा के, तो वहाँ पे पहले से कुछ ऑफिसर्स थे और वो लोग अपना काम प्रॉपर वे में कर रहे थे। तो जब भी वो ऑफिसर्स के नज़र में एकदम से साक्षी पड़ती है तो वो घूर के साक्षी को देखने लगती है कि ये कौन है। और पीछे खड़ा हुआ जो सनी था वो इशारों में बोल रहे थे कि अरे निकम्मे लोगों खड़े हो जाओ और मैम को सल्यूट करो। और सनी के कुछ इशारे कुछ लोग समझ जाते हैं तो वो लोग एकदम से खड़े होते हैं और सैल्यूट मारते हैं और बोलते हैं कि जय हिंद मैम। साक्षी सबकी बात सुनती है और वो चल के उन लोगों के पास जाती है और जाते जाते उसकी नज़र एकदम से एक कोने के साइड में एक ऑफिसर के ऊपर पड़ती है। तो सनी भी उसके पीछे ही थी, पीछे था, तो वो भी देखता है कि मैम कहीं और देख रही है, तो उसका नज़र का पीछा वो करता है और जैसे करता है एक ऑफिसर के ऊपर तो वो एकदम से सर पे हाथ रख देता है और बोलती कि लो चौबे जी का तो हाथ निकल गया, निकल गया, आगे जो होने वाला है ना वो वो मैं जिम्मेदार बिल्कुल नहीं हूँ, ये बोलते हैं। और वो एक मुस्तंदी इंसान जो है वो अपने जो है टेबल पे ही खराटे ले रहा था और उसका जो पेट था उतना भरा था, वो बहा के वो सो रहा था ऐसे। तो साक्षी घूरते हुए देखते हैं और सब लोग ये समझ तो जाते हैं कि ये कौन है, क्योंकि आधे इशारे तो सनी कर ही चुका था। और एकदम से एक ऑफिसर आते हैं और बोलते हैं कि जय हिंद मैम, वेलकम, तो से हैंडशेक करते हैं। तो वो जो है आहिस्ता आहिस्ता कुछ ऑफिसर्स के साथ वो हैंडशेक करते हैं और वो लोग भी उसको वेलकम करते हैं क्योंकि समझ जाते हैं। और उसका वो बैच जिसे देख के ही वो लोग समझ जाते हैं।
और आहिस्ता आहिस्ता जो साक्षी है वो उसी ऑफिसर के सामने जाते हैं और एक बार सनी की ओर देखते हैं और बोलते कि इसका पहचान ये कौन है? तभी एकदम से जो सनी है वो बोलता है कि आ, वो मैम ये ये यहाँ के आ, इस पुलिस स्टेशन के मतलब सीनियर ऑफिसर है। चौबे जी है हम सब चौबे जी चौबे सर बोलते हैं। तभी एकदम से साक्षी बोलती है कि हाँ पेट देख के ही पता चल रही है कि कितने सीनियर है बड़ी तरक्की किया है इन्होंने पेट के ऊपर। तभी एकदम से वहाँ से कुछ ऑफिसर एकदम से हंस पड़ता है। तो जो साक्षी है वो जाती है उनके चेहरे के सामने एकदम से बैठ जाती है और एकदम से आवाज़ लगाती है, मिस्टर चौबे मिस्टर चौबे। तभी जो है वो इंसान जो सो रहा था वो एकदम से अपना सर उठाता है और सामने देखता है कि कोई एक ऑफिसर बैठी हुई है। तो देखता है बोलते कि हाँ आप कौन? अरे क्या यार, सोने भी नहीं देते यार। यार एक तो घर में बीवी की झमेले, ऊपर से यहाँ थोड़ी देर के लिए आते हैं चैन से सोने के लिए, लेकिन लोग है कि सोने ही नहीं देते। बस कौन हो, क्या चाहिए तुमको मेरे से? तभी एकदम से साक्षी बोलती कि आ, आप ज़रा आँखें तो खोलिए। फिर बोलते हैं कि क्या चाहिए आपसे? तो जो है अपने आँखों को मसलते हुए जो है सामने की ओर बड़े अच्छे से देख रहा था। तो देखता है कि कोई एक पुलिस वाली बैठी हुई है। तो एकदम से बोलती कि हाँ जी मैडम, कौन हो? कौन हो आप? इस इस पुलिस स्टेशन में क्या कर रहे हो? अरे गलत जगह पे आ गए हो क्या? क्या चाहिए मेरे से? जो सनी है वो एकदम से बोलती है कि चौबे सर आप अपना आँखें तो ठीक से खोलिए और दे, दे, देखिए आपके सामने है कौन? पहले पहले होश में आ जाइए वरना ना आप आपका जो होने वाला है ना उसके लिए सिर्फ़ आप ही जिम्मेदार होंगे। तो चौबे जी जो है वो सनी की ओर देखता है बोलते कि तुम क्या भाँग पी के आए हो क्या आज पुलिस स्टेशन? हाँ? क्या बहके बहके बातें कर रहे हो तुम? हाँ? और वो मैडम कौन हो आप? क्या चाहिए मेरे से? तभी जो है एकदम से जो साक्षी है बोलती कि हम्म, क्या चाहिए आपसे? वैसे घर पे क्या प्रॉब्लम है? घर पे भी तो सो के आ सकते हो ना? या या करने क्या आते हो तुम लोग? तभी जो है वो बोलती है अरे मैडम आपको क्या लेना देना? क्या प्रॉब्लम है? कौन से स्टेट से आए हो? कौन से पुलिस थाने से आए हो आप ये बताओ? और मेरे से क्या चाहिए? हाँ ये पुलिस स्टेशन मेरा है, मेरा एरिया है और आप यहाँ पे काय को आ रहे हो? तभी जो है सनी वो एकदम से बोलती है आ सर सर प, प, पहले मेरा ना बात सुन लो क्योंकि आगे जो आपके साथ होगा ना तो वो आप सपने भी नहीं हो, सोचे होंगे। तभी एकदम से बोलती कि तू ना चुप करियो। हाँ मैडम आप बोलो, आप मेरे एरिया पे क्या कर रहे हो? तभी एकदम से जो साक्षी है वो एकदम से कार्ड दिखाती है। उसकी एक कार्ड थी, वो एकदम से जो चौबे जी के सामने रखती तो चौबे जी जैसे ही देखते हैं उसका कार्ड को, वो एकदम से खड़ा हो जाता है। तो खड़ा होके वो एकदम से सैल्यूट करता है और बोलते अब वो जय हिंद मैडम, जय हिंद। तभी एकदम से साक्षी खड़ी होती है और बोलती कि जय हिंद। तो आप यहाँ पे आते हो सोने के लिए? अच्छी बात है। तभी वो एकदम से बोलती कि आ, वो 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 ना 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 मैडम ऐसा नहीं है। वो क्या ना मतलब कुछ दिनों से ना वो ग, मतलब घर में तो थोड़ा सा वो दिक्कत हो रहा था तो तो थोड़ा सा वो डिस्टरबेंस था तो ठीक से सोए नहीं थे। तो आज वो थोड़ा नींद आ गए थे मैडम वो वो इसीलिए। तो बोलती कि अच्छा और पेट देख के तो आपको मतलब पता चल ही रही है कि कितने तरह की किया है आप। तभी वो बोलती कि आ, ना ना मैडम वो ना खाते पीते घर से है ना तो इसीलिए अब इसका क्या कर सकते इसको कैसे रोके ये तो बढ़ते जा रहे हैं। तभी एकदम से बोलती कि अपना शर्ट तो ठीक से पहन लो आप। तभी वो बोलती कि वो हाँ हाँ मैडम तो वो जो है जल्दी से अपनी यूनिफॉर्म ठीक करता है और एकदम से प्रॉपर खड़े होते हैं और साक्षी वो एकदम से देख के बोलती है आइंदा से अगर आप मुझे सोते हुए नज़र आ रहे हैं ना, तभी एकदम से वो इंसान बोलती कि ना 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 मैडम, ये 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 दोबारा जो है दोहराऊँगा नहीं मतलब मैं रिपीट नहीं करूँगा। आई शपथ मैम। तभी साक्षी बोलती कि याद रहे, आज मेरा पहला दिन है, उस हिसाब से आपके, आपको वार्निंग पे छोड़ रही हूँ मैं, ध्यान रखना। ये बोलते हुए वो सनी की ओर देखती है और बोलती है मेरा कैबिन। तभी सनी बोलती कि हाँ वो मैम वो साइड में है, आप अंदर जाओ। तो जो है साक्षी वहाँ से सीधा अंदर की ओर जाती है और इधर चौबे जी जो है वो सनी की ओर देख के बोलती कि क्या बे ढम्मे, तू हमको मेरे को पहले बताया नहीं सकता था कि कि मैम मैम आने वाले हैं। तभी एकदम से वो बोलती कि मैम की ऑर्डर थी कि मैं किसी को इन्फॉर्म ना करूँ तो मैं कैसे इन्फॉर्म करता। तभी वो बोलते कि यार वो पहले दिन ही मेरा खर्चा हो गया उनके सामने, हद है। तभी एकदम से सनी बोलता है कि हाँ तो सोया मत करो ना, और ये पेट थोड़ा सा कम कर लो आप, सीधा नज़र पेट पे जाता है। तभी वो बोलती है अरे चो छोड़ यार, ये खानदानी निशान है मेरा, तू मेरे सब कुछ बोल पर मेरे पेट पे मत जा। तो वहाँ पे कुछ ऑफिसर्स हँसते हैं तो सनी बोलते हैं कि सब लोग देखो ध्यान से, ये जो मैडम है बहुत गुस्से वाली है, स्ट्रिक्ट है थोड़ा, तो अपना अपना काम बखूबी से करो और अगर कुछ छूटा ना तो तुम लोगों का जो वाट लगने वाला है ना, इसके लिए मैं पहले से बोल रहा हूँ, मैं जिम्मेदार नहीं होगा। ये बोल रहे वो जो है सनी अपने टेबल पे जाके बैठ जाते हैं।
सभी जो साक्षी है वो अपनी कैबिन में जाती है तो देखती है कि उसके कैबिन तो बहुत अच्छे से तैयार हुए रखे थे। तो उसकी फेस में एकदम से स्माइल हो जाती है। उसके नाम का जो वहाँ पे होता है ना, वो टाइटल नेम जहाँ पे रखे जाते हैं, वहाँ पे अपनी नाम को देख के एक अलग सी सुकून उसको मिलती है। वो वहाँ पे जाती है चेयर पे और जाके बैठती है। बैठने के बाद एकदम से वहाँ पे एक पियोन आता है और बोलती कि आ जय हिंद मैम। तभी वो बोलती कि जय हिंद। तभी वो बोलती कि मैम मैं यहाँ पे हाँ पियोन हूँ, अगर आपको कोई कोई भी कुछ चाहिए तो आप मुझे आवाज़ लगा सकते हो। तभी साक्षी बोलती कि ओके। तो साक्षी के सामने वो वहाँ पे ऑलरेडी कुछ फाइल्स वगैरह थे, तो फाइल्स वगैरह वो देख रही थी। और तभी जो मुस्कान है वो केयरटेकर के साथ उसी पुलिस स्टेशन में पहुँच जाती है। जैसे ही वो पहुँचती है, जो सनी था वो उसका नज़र एकदम से मुस्कान के ऊपर पड़ता है, तो एकदम से वो खड़ा हो जाते हैं और सामने आने लगते हैं। जैसे सामने आते हैं मुस्कान, वैसे ही अपनी दुपट्टा को कस के पकड़ती हुई थोड़ी सी पीछे जाती है। तो सनी एकदम से बोलती कि अरे वो मैडम क्या हुआ, आप यहाँ पे कोई दिक्कत है क्या? तभी एकदम से मुस्कान बोलती कि थोड़ा डिस्टेंस मेंटेन कीजिए आप। तो सनी थोड़ा सा होता है कि यार इस लड़की को प्रॉब्लम क्या है, तो थोड़ा दूरी में खड़ा हो जाता है। तो वो बोलता है कि हाँ बोलिए मैडम क्या प्रॉब्लम है, क्या चाहिए आपको? तो ये बोलती कि आ ये आ, मतलब साक्षी कौन है? तभी वो लड़का बोलता है कि अरे नाम से बुला रही हो, मैम कह के बुलाओ, हमारी मैडम है। तभी वो बोलती कि अच्छा कहाँ है वो, वो हमें उनसे मिलनी है। जो मुस्कान है वो थोड़ी दूर से ही ऐसा बोल रहे थे। तभी वो बोलती कि अच्छा आप उनसे मिले नहीं हो? तभी मुस्कान बोलती कि मुझे नहीं लगता, मैं नहीं पहचानती कि आपके मैम यानी साक्षी है कौन। ये वही है ना जिन्होंने ऑर्डर दिया है कि रूम को पूरी तरह से सील करने के लिए कोई अंदर तक ना जा पाए। तभी वो बोलते कि हाँ जी वो हमारे मैडम ही हैं। तो बोलती कि हाँ तो मुझे उनसे मिलना है। तभी जो है रोहन बोलती कि अच्छा तो अच्छा ठीक है चलो फिर। तो एकदम से रोहन चलने, सॉरी जो सनी है वो चलने के लिए बोलता तो है, लेकिन वो एकदम से बोलता है कि अच्छा एक मिनट रुको, मैं मैं ज़रा मैम से बोल के आता हूँ कि उनसे कोई मिलने आया है। तभी वो बोलती कि ठीक है। तो सनी जो है एकदम से जाते हैं और बोलती कि वो मैम। तभी साक्षी देखती है उसके ओर और बोलती कि क्या हुआ? तो वो बोलते हैं कि मैम वो वो जो है ना वहाँ से कुछ लोग आए हैं, वो सुबह जो इंसिडेंट हुई थी सुसाइड केस, वहाँ से वो केयर टेकर और वो लड़की आई है, तो मिलना है आपसे। तभी एकदम से साक्षी बोलती कि हाँ हाँ अंदर भेजो। तो सनी जो है वो बाहर आता है और बोलती कि हाँ आप लोग जा सकते हो।
साक्षी जो है उठ के वो उसके केबिन में पीछे की ओर कुछ पिक्चर वगैरह जो है वो लगे होते हैं, जिसमें थोड़ी सी धूल वगैरह हो गई थी। तो जब उठती है, उठ के उनमें जो है फूंक मार रहे थे ताकि वो धूल हट जाए। और तभी जो है केयर टेकर और जो मुस्कान की एंट्री होती है उसी कैबिन में, जैसे एंट्री होती है तो एकदम से वो केयर टेकर बोलती है कि आ, नमस्ते मैम। जिसे नमस्ते बोलती है तो जो साक्षी थी वो तुरंत पलटती है और जैसे ही पलटती है जो मुस्कान है उसकी ओर ही देख रही थी और मुस्कान की नज़र सीधा साक्षी पे पड़ती है और साक्षी को पूरी की पूरी यूनिफॉर्म में देख के मुस्कान शॉक्ड हो जाती है। वो एकदम से शॉक्ड हो जाती है, शांत हो जाती है, पता नहीं क्यों। साक्षी एकदम से पलट के ही बोलती है कि हाँ हाँ नमस्ते, बैठिए। तो जो वो केयरटेकर है वो एकदम से बैठती है, लेकिन मुस्कान अब भी खड़ी हुई थी और घूर के वो देख रही थी साक्षी को। साक्षी एकदम से मुस्कान की ओर देखती है तो मुस्कान की ये फेस एक्सप्रेशन देख के वो थोड़ी सी कंफ्यूज होती है और एकदम से बोलती है कि हेलो मिस मुस्कान राइट। तभी मुस्कान एकदम से होश में आती है और बोलती है कि जी, जी। तभी बोलती है कि हाँ बैठिए प्लीज़ सिट डाउन। तभी जो है मुस्कान आती है और एकदम से बैठती है। तो साक्षी को घूर के तो अब भी देख रहे थे। साक्षी एकदम एकदम से बोलती है केयरटेकर की ओर देख के कि वैसे यहाँ पे अचानक क्यों? तभी वो केयरटेकर बोलती कि एक्चुअली मैम आपने तो रूम सील कर दिया है, लेकिन मुस्कान के उसी कमरे में बहुत सारे सामान वगैरह थे तो उसको अपना सामान चाहिए थी। वहाँ पे उसने बोली तो है पर वहाँ पे आपने जो फोर्सेस खड़ा किया है दरोगा वगैरह, वो लोग अंदर जाने नहीं दे रहे हैं। बोल रहे थे कि मैम की ऑर्डर है, कोई अंदर जा नहीं सकते, तो इसको अपनी सामान वगैरह चाहिए तो इसको अंदर जानी है। तभी साक्षी एकदम से मुस्कान की ओर देखती है तो वो बोलती कि क्या चाहिए अंदर से आपको, क्या सामान है? तभी थोड़ी देर तक तो मुस्कान चुप होती है, लेकिन फिर भी वो एकदम से जवाब देती है कि लाजमी बात है, मैं उसी कमरे में रहती हूँ, तो मेरे कपड़े वगैरह और कुछ सामान मेरे हैं, मुझे अपना सामान चाहिए। तभी एकदम से बोलती कि हाँ चाहिए, पर आप बोलो तो सही क्या चाहिए। तभी वो बोलती कि आप मुझसे इस तरह सवाल मत पूछिए, मुझे अपने कपड़े वगैरह चाहिए, तो मुझे परमिशन चाहिए कमरे में जाने के लिए। तभी जो है एकदम से साक्षी बोलती है कि देखिए ऐसा हो नहीं सकता, आप अंदर नहीं जा सकते। तभी एकदम से जो मुस्कान है उसको पता नहीं पुलिस से क्या प्रॉब्लम है, वो, वो थोड़ी रूड बिहेव करती है कि देखिए आप अपना काम कीजिए, जितना आपको जो करना है वो करिए, लेकिन ऐसे आप हमें इस तरह से हैरेस नहीं कर सकते। तभी एकदम से साक्षी बोलती है एक्सक्यूज़ मी, हैरेस इसका क्या मतलब है, मैं कोई हैरेस नहीं कर रही हूँ आपको।
तभी बोलती कि तो फिर मुझे अलाउ कीजिए, मैं अपनी सामान वगैरह उस कमरे से निकाल सकती हूँ। तभी साक्षी बोलती कि देखिए, आप अकेले नहीं जा सकती है, ठीक है, आपको जो चाहिए शाम को यहाँ से ऑफिसर जाएँगे वहाँ पे तो आप उनके साथ जाइए अंदर और आपको जो चाहिए वो ले सकती है, लेकिन उससे पहले हम आपकी वो सामान वगैरह एक बार चेक करेंगे। तभी एकदम से जो मुस्कान है वो बोलती कि मैंने क्या किया है? हाँ? मेरे सामान क्यों चेक किए जाएँगे? तभी एकदम से साक्षी बोलती कि रूममेट तो आपकी थी। और जहाँ तक मुझे पता है कि बहुत जुल्म किया गया है उसी से आपको तो कहीं मतलब समझ रहे हो ना आप? तभी एकदम से मुस्कान बोलती कि अपना ज़बान संभाल के बात कीजिए, मैं खूनी नहीं हूँ। तभी साक्षी बोलती कि अरे मैं कहाँ बोल रही हूँ आप खूनी हो, लेकिन क्या है ना, इतना जुल्म सहने के बाद क्या किया आपने? कुछ तो किए होंगे ना, गुस्सा तो आई होगी आपको कभी ना कभी, तो गुस्से का असर कहाँ तक पहुँचा वो भी तो देखनी पड़ेगी ना। मुझे बस पोस्टमार्टम के रिपोर्ट का इंतज़ार है, तब मैं कार्रवाई शुरू कर सकती हूँ ना। तभी मुस्कान बोलती है आपको जो करना है करो, फ़िलहाल मुझे मेरे सामान चाहिए। तो साक्षी जो है वो थोड़ी देर तक मुस्कान की ओर देख रही थी। जब वो पहली बार मुस्कान से टकराई थी तब जो मासूमियत थी मुस्कान के चेहरे पे अब वो नहीं थी। पता नहीं अब एक रूड सी, एक अजीब सी एक्सप्रेशन थे मुस्कान के चेहरे के ऊपर। और मुस्कान पता नहीं वो अब जो है साक्षी के ऊपर नज़र मिलाती ही नहीं है, ठीक से वो प्रॉपर आंसर दे नहीं रही थी। साक्षी ये चीज़ बहुत अच्छे से नोट कर रही थी। थोड़ी देर बाद वहाँ पे एकदम से सनी आता है और बोलते कि मैम वो आ, D D I G sir का, तभी एकदम से बोलते कि हाँ मैं उनसे बात कर लूँगी, डोंट वरी, मुझे आ गया है फ़ोन उनका, तो तुम फ़िक्र मत करो, तुम अपना काम संभालो, मैं देखता हूँ। तो बोलती कि हाँ मैम। तभी एकदम से मुस्कान बोलती कि हाँ तो आप कब करने वाले हो, कब भेजने वाले हो ऑफिसर? तभी बोलती कि आखिर क्या चाहिए आपको वहाँ से? तभी मुस्कान बोलती कि मैंने बोली तो है ना कि क्या चाहिए। तभी एकदम से साक्षी बोलती कि ठीक है आप लोग अभी जाइए वहाँ हॉस्टल वापस चले जाइए, मैं शाम को आता हूँ। शाम को आते हुए मैं आपके साथ आपकी कमरे में चली जाऊँगी, आपको जो चाहिए वो ले लेना, पर उससे पहले मैं एक बार चेक कर लूँगी मैं खुद। तभी जो है मुस्कान एकदम से वो कुछ नहीं बोलती, वो केयरटेकर के ओर देखते और बोलती कि अच्छा ठीक है चलिए आप अभी। तो केयरटेकर एकदम से बोलते कि क्या हो गई है तुम इस तरह से बात। तभी मुस्कान बोलती कि चलिए जिस काम से आए थे वो काम पूरी हुई।
शाम को ले लूँगी, चलिए यहाँ से। तो वो जो है केयरटेकर के साथ वहाँ से चली जाती है और साक्षी बस एक टक मुस्कान को जाते हुए देखते हैं और तभी सनी एकदम से अंदर आते हैं और बोलते कि मैम कोई प्रॉब्लम है क्या? तभी वो बोलती कि इसका डिटेल्स वगैरह निकालो ज़रा, ये नाम क्या है मुस्कान, पूरी डिटेल कहाँ पे रहती है, क्या करते हैं, और साथ साथ जिसका सुसाइड हुआ था, जिस लड़की ने सुसाइड की थी उसका भी पूरी की पूरी डिटेल्स निकालो, एक एक चीज़ छूटनी नहीं चाहिए। साथ इसका भी कुछ तो है यहाँ पे। तभी वो सनी बोलता है कि जी ज़रूर, पर मैम अभी तक तो पोस्टमार्टम की रिपोर्ट भी नहीं आई। तो वो बोलती कि मैंने फ़ोन कर लिया है तो आ ही जाएँगे और जब आएँगे तब पूरी तरह से करवाई। तभी जो है सनी बोलते हैं कि पर मैम ये तो नॉर्मल सुसाइड केस है ना। तभी बोलती कि एक बार देख लेते हैं सुसाइड केस है या कुछ और। तभी जो सनी है बोलती कि ओके मैम ठीक है मैं अपना काम करता हूँ, ये बोल के वो वहाँ से चले जाते हैं। और इधर जो साक्षी है वो अपना काम कर रही थी, उधर मुस्कान जो है वो एकदम से जो ये ऑटो पे थे तो केयरटेकर जो है एकदम से बोलती कि बेटा क्या हो गई, तुम इस तरह से रूड बिहेव, मैंने आज तक तुम्हें इस तरह से किसी से बर्ताव करते हुए नहीं देखी है। तभी एकदम से मुस्कान बोलती कि मुझे ना इन पुलिस वालों को इनसे सख्त नफरत है मुझे, ये लोग ना कुछ भी कर सकते हैं इंसान के साथ, कुछ भी, आम जानता है ना हम, तो ये चाहते हैं कि हम इनके इशारे पे नाचे। और ये ये जो करते हैं ना, जो घुमाते हैं इंसान को, कभी कभार ऐसे होते हैं कि बिना गलती के भी सज़ा मिल जाती है। तभी एकदम से जो केयरटेकर है बोलती कि क्या हो गई है पुलिस वालों को लेके तुम्हारी मन में ये चीज़। तभी एकदम से जो मुस्कान है वो बोलती कि है है करवाहट है मुझे, मुझे सख्त नर्व जो है नफरत है पुलिस वालों से। मैं क्या बोलूँ मैं आपको, छोड़िए। तभी केयरटेकर बोलती कि नहीं बोलो बेटा क्या हो गई है, क्यों उनसे इतनी नफरत है। तभी बोलती कि क्योंकि एक वक्त ऐसी थी मैंने अपना भाई खो दिया, भाई खो दिया, वो कॉलेज में पढ़ता था, बिना गलती के उसको फंसाए गए थे और पुलिस वालों ने उसको पकड़ के ले गए, जेल में डाल दिया। मेरा भाई इतना शरीफ था कि उस चीज़ को वो बर्दाश्त नहीं कर पाया, क्योंकि हमारे फैमिली बैकग्राउंड उतने अच्छे भी नहीं है, पर मेरे पापा को अपनी इज़्ज़त की बहुत परवाह थी।
पापा अपनी इज़्ज़त को इस तरह से तोलते हुए देखा तो उन्होंने स्टॉप कर लिया। भाई ये बर्दाश्त नहीं कर पाया तो चार दिन बाद वो जेल से छूटा ना, वो आत्महत्या कर लिया। तब से लेकर ना इन लोगों से मुझे सख्त नफरत ही है, क्योंकि इनको ना वो कहते हैं ना, कानून सिर्फ़ सबूत मांगते हैं, फिर चाहे वो सबूत झूठा ही क्यों ना हो। तभी जो है केयरटेकर एकदम से चुप हो जाता है, बोलते कि हम हम सॉरी बच्चा, पर ये सब तुम्हारे। तभी मुस्कान बोलती कि प्लीज़ आंटी, मुझे कोई सिंपैथी नहीं चाहिए, जो हो गया सो हो गया, वैसे भी ये चीज़ बीत गई है, दो साल हो चुके हैं, लेकिन क्या करूँ, मेरा बड़ा भाई था, मुझसे बहुत प्यार करता था, तो वो चीज़, वो कमी आज भी बहुत परेशान करती है मुझे। तभी उसे साइड में हक करते हुए बोलती कि कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। तो ये लोग जो है हॉस्टल पहुँच जाते हैं। जो है मुस्कान अब उस कमरे में तो नहीं रहते, तो एक और लड़की के साथ वो कमरा उसे दे दिया जाता है कि तुम आज के लिए यहाँ पे रुक जाओ, बाकी हम देखते हैं कि कैसे रूम मैनेज करेंगे। तो वो वहाँ पे जाते हैं, फ्रेश वगैरह होती है, तो वहाँ का माहौल जो था वो डरावना था, क्योंकि एकदम से एक लड़की ने सुसाइड वगैरह कर लिया है तो, तो बहुत सारा वो प्रॉब्लमेटिक हो जाता है। और यहाँ से जो साक्षी है, जो यहाँ पे उसने अपने फोर्सेस लगाए थे, उनको कॉल करते हैं और कुछ डॉक्यूमेंट्स की वो कमरे में कुछ चीज़ें छानबीन करे तो वो करते हैं। और जो जिस लड़की ने सुसाइड किया है उसके जो डॉक्यूमेंट्स वगैरह सारे थे वहाँ से ये लोग लेने के लिए बोलते हैं, तो सारे उस हिसाब से साक्षी के मुताबिक वो सारे लेके जाते हैं साक्षी के पास। जैसे वो देती है तो वो कुछ चीज़ें बड़े अच्छे से देखते हैं। और उधर जो सनी था वो ये सब करते करते करीब शाम तो हो ही गए थे, तो वो डॉक्यूमेंट्स वगैरह उसके पास ले जाते। तो जो <coughs> साक्षी है वो हर एक चीज़ बड़े अच्छे से देख रही थी। तो तभी उसके नज़र में जो है जिस लड़की ने सुसाइड किया है उसकी रिलेटेड कुछ चीज़ वो देखती है कि ये जो है कुछ दिन बाद एयरपोर्ट जाने के लिए तैयारी कर रही है, वो पासपोर्ट वगैरह, क्योंकि ये उसके घर से ही मिली थी वहाँ कबर्ड में से, तो पासपोर्ट के साथ साथ कुछ वीज़ा वगैरह सो डॉक्यूमेंट सारे उसके नज़र में होते और एक टिकट भी उसे मिलते जो एक हफ्ते की बात की थी। तो ये चीज़ उसको थोड़ी सी सोचने पे मजबूर करती कि एक लड़की सुसाइड करती है, लेकिन उससे पहले वो उसके घर में वो पासपोर्ट वगैरह की एक हफ्ते बाद उसे अब्रोड जानी है, सारे की सारी की तैयारियाँ हो चुकी थी, तो अगर उसको जाना ही थी अब्रोड तो उसने सुसाइड क्यों की? आखिर क्या हो गई कि एक हफ्ते पहले ही उसको सुसाइड करने पड़ी? ये चीज़ एकदम से वो सोचने लगती है। और तभी वो एकदम से सनी को आवाज़ लगाता है कि पोस्टमार्टम रिपोर्ट का क्या होगा? तभी वो बोलती है कि हाँ मैम वो आते होंगे। तभी वो आते हैं, एकदम से कोई एक आता है और पोस्टमार्टम रिपोर्ट आके देते हैं। साक्षी वो चेक करती है तो पूरी पूरी नॉर्मल रिपोर्ट थी।
साक्षी थोड़ी सोच में पड़ जाती है कि ऐसे कैसे हो सकता है, अगर ये नॉर्मल है तो ये एक हफ्ते बाद जाने वाली थी एवरोड, मुझे ये समझ नहीं आ रही है। तभी सनी बोलता है कि एनी प्रॉब्लम है? तो ये बोलती है कि हाँ कुछ तो अजीब है जो समझ में नहीं आ रहा है। तभी बोलती कि जैसी कि मैं, तभी एकदम से साक्षी खड़ी होती है और बोलती कि मुझे एक बार वहाँ पे खुद जानी होगी फिर से। तभी सनी बोलते कि ओके मैम चले फिर। तो साक्षी अपने जो है स्टेशन से वो सनी के साथ वापस हॉस्टल की ओर जाती है। जैसे ही पहुंचती है तो वहाँ पे जाती है, केयरटेकर से बात करती है और जो मुस्कान थी वो तब सामने नहीं आई थी, वो किसी के साथ जो रूम में थी वो बस थोड़ी सी रेस्ट कर रही थी। तो साक्षी इधर उधर सबके ऊपर नज़र तो करती है तो मुस्कान कहीं नज़र नहीं आ रही थी। तो एकदम से उस केयरटेकर से पूछती है वैसे वो वो लड़की कहाँ है जिसको अपने कमरे में जानी है सामान वगैरह लेने के लिए। तभी एकदम से वो केयरटेकर बोलती है कि वो वो रेस्ट कर रही है। तभी बोलती है कि उनको बुलाइए। तो किसी को भेजती है मुस्कान को लाने के लिए। तो मुस्कान को जैसे ही पता चलती है कि पुलिस वाली आ गई है, उसको अपनी सामान ले जा, वो खुद ला सकती है, तो वो उठ के आती है। तो आके जैसे ही देखती है साक्षी को, अब वो ना साक्षी की नज़र से नज़र नहीं मिलाती है, अपनी सर झुकाई थी। तभी एकदम से साक्षी बोलती कि हाँ आपको कहाँ जानी है, बोली थी आपको क्या चाहिए। तभी बोलती कि मुझे मेरे कमरे से अपनी सामान चाहिए। तभी बोलती कि हाँ तो चलो। तो साक्षी जो है वो एकदम से उस मुस्कान को लेके मुस्कान के कमरे की ओर जाती है। जैसे ये लोग जाते हैं तो एंटर करते हैं रूम में। रूम में एंटर करते ही जो एकदम से मुस्कान है उस थोड़ी थोड़ी डर रही थी। तभी एकदम से साक्षी बोलती कि डरने की कोई बात नहीं है, अब वो है नहीं। तभी एकदम से साक्षी बोलती कि नहीं डर रही हूँ मैं। तो वो अंदर जाती है, अंदर जाके कवर्ड ओपन करती है। कवर्ड ओपन करके वो एकदम से वो कुछ चीज़ में हाथ लगाएगी, तभी एकदम से साक्षी बोलती कि एक मिनट, ऐसे किसी भी चीज़ में हाथ मत लगाइए आप, आपको क्या चाहिए वो बोलिए। और जो साक्षी है वो ग्लव्स पहनी हुई थी। तभी वो बोलती कि आ, मुझे वो वो कवर्ड में से अपना बैग चाहिए। तो बोलती कि अच्छा कवर्ड में से बैग चाहिए। तो बोलती कि हाँ। तो कवर्ड ओपन करती है और जो साइड होती है ये मुस्कान की कवर्ड थी, तो उसमें से वो जैसे ही ओपन करती तो बड़ी गौर से उसकी कवर्ड को देख रही थी। मुस्कान भी देख रही थी कि साक्षी जो उसकी कवर्ड को घूर रही है, लेकिन वो पुलिस वाली थी तो वो कुछ उसे बोल नहीं सकती थी। तो वो बोलती कि निकाल वो वो बैग को। तो बोलती कि हाँ हाँ निकाल रही हूँ। तो वो बैग निकालती है और जैसे ही निकालती है तो मुस्कान एकदम से आती है, बोलती कि हाँ दीजिए। तभी एकदम से बोलती कि नहीं पहले मैं चेक कर लूँ कि अंदर क्या है। तो मुस्कान बोलती कि इसमें क्या चेक करने वाली बात हो गई, ये मेरा बैग है। तभी बोलती कि हाँ पर चेक तो करनी पड़ेगी ना, कहीं कुछ चीज़ें रख दी हो तो आपने। तभी एकदम से है जो मुस्कान बोलती कि ये क्या अजीब दादागिरी है, मतलब मैं अपनी खुद की बैग नहीं देख सकती? तभी बोलती कि ज़रूर देख सकते हो, लेकिन उससे पहले मेरा फ़र्ज़ बनता है कि मैं देखूँ। तो एकदम से वो जो है वो बैग को ओपन करती है। तो बैग को ओपन ओपन करके कुछ कपड़े वगैरह, कुछ पेपर्स थे, कुछ डायरीज थी और एक बॉक्स थी। जैसे वो बॉक्स देखती है तो वो एकदम से बॉक्स की ओर एकदम से बोलती कि ये क्या है? वो जैसे ही बॉक्स अपने हाथ में लेती है, मुस्कान बोलती है ये मत छूना, रखो इसे वापस प्लीज़। तभी वो बोलती कि एक्सक्यूज़ मी, पर इसमें है क्या? तभी एकदम से मुस्कान बोलती कि मैंने बोली ना कु, कु, कुछ नहीं, आप ये बॉक्स को रख दो। तभी साक्षी बोलती कि अजीब बात है, अब तो मुझे ये देखनी है। तो वो एकदम से खड़ी होती है बॉक्स को ले बॉक्स को एकदम से ओपन करती है और जैसे ओपन करती है वहाँ पे एक ब्रेसलाइट थी। जैसे ये देखती तो मुस्कान एकदम से उसे साक्षी के हाथ से एकदम से छीन लेती है और बोलती कि मत देखो, मत छुओ इसको, ये ये मेरी भाई की आखिरी निशानी है, प्लीज़। तभी साक्षी बोलती कि ओ I am sorry for that, पर मुझे चेक करनी थी। तभी मुस्कान बोलती कि कोई बात नहीं, यही चाहिए थी मुझे। तभी साक्षी बोलती कि ओके। तो वो एकदम से मुस्कान की ओर देखते और बोलती और कुछ चाहिए आपको? तभी बोलती कि नहीं, और कुछ नहीं चाहिए। तो वो सारी चीज़ अपने बैग में वापस लेती है और डायरीज़ वगैरह, पेपर्स, कपड़े वगैरह सब कुछ वो बैग में लेती है और एकदम से वो उठती है बैग लेके और उठ के वो वापस आएगी कि एकदम से वहाँ पे होते हैं ना, एकदम से कहाँ से पता नहीं एकदम से कॉकरोच आ जाती है और मुस्कान को कॉकरोच से हद से ज़्यादा डर लगती है। तो जैसे ही वो अपने सामने एकदम से वो कॉकरोच देखती है, वो एकदम से बोलती है वो वो ये ये क्या है, कॉकरोच बचाओ। तो ये बोल के वो पीछे की ओर एकदम से वो पलटती है। तो जैसे पलटती है, क्योंकि उसके पीछे ही साक्षी थी, वो एकदम से साक्षी के ऊपर जाके गिरती है। <clears throat> साक्षी जैसे तैसे उसको संभालती है, इस बार वो गिरती नहीं है। और जो मुस्कान थी वो एकदम से उसे इतनी टाइटली हक कर लेती है और बोलती कि वो कॉकरोच वो, वो डर लगती है प्लीज़। तो वो इतनी तरह से अब जो वो मासूमियत थी ना, वो वापस मुस्कान की फेस पे आ जाती है। और इधर साक्षी वो बस एक टक मुस्कान की फेस की ओर देख रही थी और उसे जो पहली बार दोनों टकराए थे उस सिचुएशन की वो मोमेंट याद आ जाती है। और अब भी जो मुस्कान थे वो अपनी आँखों को कस के बांधी हुई थी और एकदम से जो साक्षी की यूनिफॉर्म थी उसमें से वो एकदम से कॉलर के साइड पे वो कस के पकड़ती है और बस बोल रही थी कि इसको हट, हटाओ प्लीज़, मुझे मुझे डर लगती है। तो साक्षी एकदम से सामने की ओर देखती है कि हाँ एक कॉकरोच है। <clears throat> तो एकदम से देखती है कि वो कॉकरोच तो थी लेकिन वो खुद चल के चलिए जाते हैं। तो साक्षी बोलती है कि चला गया।
तो मुस्कान बोलती कि, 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 क्या चला गया? तभी साक्षी बोलती कि आपका कॉकरोच आप मुझे छोड़ेंगे प्लीज़, और काइंडली प्लीज़ मेरा कॉलर छोड़िए। तो जैसे ये बोलती तो मुस्कान एकदम से आँखें खोलती है। तो जैसे आँखें खोलती है तो देखती है कि हाँ डर के मारे वो उसके साथ चिपक गई और उसके कॉलर तक पकड़ ली थी। तो वो एकदम से छोड़ती है, बोलती कि आ, हम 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 सॉरी। तभी साक्षी बोलती कि क्या बच्ची थोड़ी हो जो कॉकरोच से डरती हो। तभी बोलती कि नहीं बात ऐसी नहीं है, मैं बचपन से। तभी साक्षी बोलती कि हो ओके ठीक है, अब हम जा सकते हैं। तभी बोलती कि हाँ। तो जो मुस्कान है वो वहाँ से अपनी बैग लेके निकल जाती है। तो <clears throat> साक्षी भी एकदम से निकलने वाली थी, लेकिन वो रुक जाते हैं। वो रुक के एक बार उसी कमरे को बड़े गौर से देख रही थी, उस पंखे को वो बहुत अच्छे से देख रही थी जहाँ पे वो लाश थी लटकी हुई, और उसके जो कवर्ड वगैरह थे, बेड वगैरह थे, वो प्रॉपर वो खुद अपने हाथों से चेक कर रही थी। वहाँ पे कुछ ऑफिसर्स और भी थे, दरोगा वगैरह और थे, वो भी थे, वो भी मदद कर रहे थे। तो करीब आधे घंटे तक साक्षी वहाँ पे कुछ सर्च करके वो वहाँ से चुपचाप निकल जाते हैं। उधर जो सनी था वो बाहर इंतज़ार कर रहा था, तो एकदम से बोलती कि मैम हो गया? तो बोलती कि हाँ, वैसे यहाँ पे कोई सबूत मिलेगा नहीं मुझे लग रही है, पर पता नहीं क्यों अजीब बहुत लग रहा है। एक हफ्ते बाद अब्रोड अब्रोड जाने की जो तैयारियाँ थी वो सब कुछ करने के बाद एक हफ्ते पहले ही सुसाइड कर लेना, ये बात जच नहीं रही है। तभी बोलती कि अब क्या कर सकते हैं मैम हम इससे ज़्यादा। तभी बोलती कि नहीं, थोड़ी सी और गौर से इस केस को पढ़नी पड़ेगी, फिर देखते हैं, और अगर कुछ ना हुआ तो केस केस बंद कर देंगे। तभी एकदम से सनी बोलते कि ओके मैम, वैसे भी अब आपकी घर जाने की वक्त हो गई है। तभी वो बोलती कि हाँ हाँ चलो। तो ये वहाँ से चली जाती है और जाके वो अपने घर पहुँचती है। जो सनी था उसको घर छोड़ने के बाद ही वो चला जाता है वहाँ से। जो साक्षी है वो अपने घर जाती है, जैसे घर जाती है तो देखती है अब भी उसकी मॉम की फेस उतरी हुई है। तो अपने पापा की ओर देखती है तो उसके पापा बोलते कि माहौल बहुत गर्म है बेटा, तुम चुपचाप जाके फ्रेश होके आ जाओ पहले। तो साक्षी हंसती है और वो जाती है, वो फ्रेश होती है, शावर लेती है, चेंज करती है और आती है। और एकदम से बोलती कि क्या मम्मी क्या हो गई है, वैसे आ, कल कौन आने वाला है ये भी बोल दो। तभी एकदम से उसकी मॉम उसे घूर के देखते हुए बोलती कि तुम मेरी मजाक उड़ा रही हो। तभी साक्षी बोलती कि बिल्कुल नहीं है, सीमा कपूर की मजाक उड़ाना मेरी बात बस की बात नहीं है है ना पापा? तो उसके पापा एकदम से हंस पड़ते हैं और जो जो साक्षी की मॉम है ना, वो बोलती कि कर लो तुम दोनों कर लो, अपनी मन की ना कर लो, एक दिन ना मेरा भी वक्त आएगी, तब मैं देखूँगी तुम दोनों को। तो साक्षी एकदम से खड़ी होती है और बोलती कि अच्छा हम दोनों को देखनी है। तो उसके मॉम घूर के देखती है तो साक्षी एकदम से अपने पापा के पास जाता है और बोलती है कि पापा खड़े हो जाओ। तो उसके पापा खड़े होते हैं, बोलते कि हाँ बेटा बोलो क्या करनी होगा। तो ये बोलती कि ज़रा पीछे मुड़ो। तो पीछे मुड़ते हो और एक बार सामने होते हो बोलती कि लो आगे पीछे पूरी की पूरी देख लो और कुछ देखना बाकी है क्या? तो उसके पापा एकदम से हँसते उसके साथ हाई फाई करते। तो उसकी मॉम बोलती कि ये इतनी ना उड़ो मत तुम। तभी एकदम से जो साक्षी बोलती कि क्या मम्मी, क्या ये रोज़ रोज़ के झमेले, क्यों क्रिएट करना ये सारी चीज़, आपको पता तो है ना। तभी बोलती कि क्या पता है, शादी की उम्र कब की हो गई है, अब तो शादी करोगी ना। तभी एकदम से साक्षी बोलती कि क्या मम्मी ये फिर से शादी की झंझले, क्या है रोज़ रोज़ ये चोचले से कब मुझे मतलब आज़ाद करोगी आप? तो बोलती कि हाँ तो शादी कर लो ना। तभी एकदम से साक्षी बोलती कि फिर से शादी वाले बात, और आप एक ढंग का लड़का ढूंढ के तो नहीं ले पाते, कुछ ना कुछ कमियां ज़रूर रहती है, कुछ ना कुछ प्रॉब्लम ज़रूर रहती है, तो कोई ढंग का तो लाओ। तभी उस एकदम से उसकी मॉम बोलती कि बेटा इस बार ना ऐसा लड़का लाऊँगी ना तुम्हारे लिए कि तुम मना ही नहीं कर पाओगी, क्योंकि तुम्हारे पास कुछ बचेगा नहीं काउंट करने के लिए, कोई प्रॉब्लम ही नहीं होगी, तो तुम मना कैसे करोगी। तभी एकदम से साक्षी हंसती और बोलती कि अच्छा पहले लाओ तो सही ऐसा लड़का, मैं भी तो देखूं। तभी उसके मॉम बोलती कि हाँ हाँ मैं ढूंढ ही रही हूँ, जिस दिन मिल गया ना उस दिन देखना तुम। तभी साक्षी बोलती कि अच्छा चलो उसके लिए ऑल द बेस्ट, ठीक है अब तो मुँह ठीक कर लो ना अपनी, भूख लगी है खाना तो दो। तो बोलती है हाँ हाँ दे रही हूँ। तो साक्षी की मॉम जो है वो थोड़ी देर बाद खाना वगैरह लगा देते हैं टेबल पे, तो तीनों मिलके वहाँ पे डिनर वगैरह कर रहे थे। और साक्षी के जो पापा थे वो साक्षी के साथ बहुत फ्री थे, तो साक्षी से वो पूछते कि पहला दिन कैसा रहा, तो साक्षी वो जो है केस के बारे में पूरी की पूरी चीज़ बताती है। तो एकदम से वो ये भी बोलती है कि डीआईजी सर से मिलने गई थी, तो उसके पापा चुप हो जाते हैं। तो साक्षी देखते और बोलती कि क्या पापा अब भी पुरानी चीज़ पकड़ के बैठ गए हो, छोड़ो वो सारी चीज़, वो आपको अपनी ऑफिस बुलाए आप गए क्यों नहीं। तभी एकदम से उसके पापा बोलते क्या छोड़ो ना, हमेशा पुलिस गिरी झाड़ता रहता है, मुझे नहीं मिलना उसके साथ। तभी साक्षी की मॉम एकदम से बोलती कि क्या किया मेरे भाई ने, हाँ क्या किया ये बताओ पहले। तभी साक्षी के पापा बोलते कि तुम अब फिर से अपने भाई को लेके शुरू मत हो जाना प्लीज़, मुझे चैन से खाने दो। तभी एकदम से साक्षी बोलती कि अच्छा ठीक है मम्मी छोड़ो भी, पापा खा लो आप खाना। तभी ये तीनों आपस में ही बात वगैरह कर रहे थे। तो आज स्टोरी यही तक, जानेंगे अगले एपिसोड में क्या होती है। तब तक अपना और अपनों का ध्यान रखिए, ढेर सारा प्यार बांटिए, खुश रहिए, खुशियाँ बांटिए। Love you all guys, see you soon. बहुत जल्द फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए खुदा हाफिज़, टाटा, बाय बाय।